असलाम लेकुम स्ट्राइट्स माइन में सुफ्यान इकाम और आज हम ICS Computers and Spark 1 की एक नहीं रेक्शन में जो देखा था कि तीन में आउट्पुट डिवाइसिस हैं जिन में हमारे पास मोनीटर से प्रिंटर से और स्पीकर से तो स्टुनेंट्स मौनीटर से बारे में हमने पढ़ लिया। आज हम प्रिंटर से बारे में पढ़ना स्टार्च कर रहे हैं। तो स्टुडेंट्स, प्रिंटर्स के टॉपिक को पेपर की पॉइंट ओफियू से देखा जाए, तो चैप्टर मेर वन में से चुके एक लॉंग क्वेस्टेन आना है, एक माक्स का, तो सबसे ज़्यदा पॉसिबिलिटी होती है कि वो प्रिंटर्स में से आ जाए, और उस में से कैसे question आता है कि कभी impact printers के बारे में पूछ लिया जाता है, उनको explain करना होता है, कभी non impact printers के बारे में पूछ लिया जाता है, उनको explain करना होता है, और पुछ rare cases के अंदर, इन दोनों के दर्मियान difference को पूछ लिया जाता है, तो इस लिहाज से आज का topic बहुत important है, chapter 1 के most important long questions मैं से एक long question इन printers के अंदर से आता है तो students basically printers करते हैं, printers किसी भी document के electronic version को या जिससे कह सकते हैं, soft copy को convert करते हैं hard copy के अंदर यह यह printers किसी भी text को image को किसी paper के उपर print करने के लिए इस्तर्माल किया जाते हैं, इनकी दो major types है, impact printers और non-impact printers, तो students आज का हमारा topic है impact printers, तो impact printers कौन से printers होते हैं, which form character by striking mechanism, यह यह character को कैसे generate करते हैं paper के उपर, by using a striking mechanism, यह यह paper के उपर कोई चीज strike करते हैं, मारते हैं, जिसकी वज़ा से paper के उपर image create होता है, such as printer hammer और wheel against a ink ribbon, यानि अब वो क्या चीज़ हो सकती है, जो paper पे लगती है, वो printer hammer हो सकता है, या कोई wheel हो सकता है, जिसको ink ribbon के उपर मारा जाता है, और ink ribbon further paper पे मारा जाता है, जिससे paper के उपर image create होता है, इसको समझने के लिए आपको stamp के बारे में पता होगा, कि एक stamp कैसे paper पे लगाई जाती है, बस striking the stamp on the paper, यानि paper के उपर हम उस stamp को strike करते हैं, मारते हैं, तो उसका एक image paper के उपर बन जाता है, इसी mechanism को use करते हो, हमारे impact printers काम कर रहे होते हैं, हमारे पास printer hammer हो सकती हैї, या कोई wheel हो सकता है जो ink ribbon के उपर बारा जाता है, और फिर further ink ribbon जब paper के उपर लगता है, तो ink ribbon के उपर से ink paper के उपर shift हो जाती है, और वो ink कोईंच कोई character फॉर्म का रही होते है, कोई image बना रही होती है तो इसी mechanism को इस्तमाल करते हुए हमारे पास तीन major printers है dot matrix, decibel and line printers तो dot matrix printers का mechanism कैसे है कि इसके जो print head है इसके नो बहुत सारी छोटी छोटी pins होती है वो pins strike करती है और एक dot create करती है यानि contains the print head of small pins which strike on the ink ribbon against the paper यानि अगर आप ये वाली figure देखें तो यहाँ पे ये एक pin दिखाई दे रही है ये pin जब strike करती है ink ribbon के उपर और ink ribbon further strike करता है paper के उपर तो एक dot create होता है forming characters और images print head are available with 9, 18 and 24 pins अब यानि ये जो pins है आप ये देखें के इस image में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 यानि ये जो हमारा print head है ये 9 pins वाला है तो ये 18 वाला भी हो सकता है और 24 pins वाला भी हो सकता है तो अब ये देखें के जितनी ज़्यादा pins होंगी उतनी ज़्यादा इसकी image की quality या dot matrix की quality बेस्तर होती जाती है तो students अगर mechanism को गोर से समझ लाएं तो आब ये देखें के हमारे पास ये हमारा print head है और इस print head के आगे हमारे पास एक ink ribbon है और ये इस roller के उपर हमारा paper roll हुआ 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 है अब होता कुछ यूँ है कि यहाँ से जब इस printer को signal मिलते हैं तो ये pins strike करती है इस ribbon के उपर और ये फिर ribbon जो है वो strike करता है paper के उपर और image create होता है अब इसको dot matrix क्यों कहा जाता है dot matrix इसलिए कहा जाता है matrix कहते हैं किसी भी ऐसी चीज़ को जो rows और columns की सुर्ट में मौजूद हो तो आब ये देखें कि हमारे पास ये जो characters form हो रहे हैं ये dots का matrix बना रहे हैं यानि dots की मदद से rows और columns को create किया जा रहा है जिसकी basis के उपर हमारे पास character generate हो रहा है इसलिए इसको हम dot matrix printer कहते हैं तो next है हमारे पास daisy wheel printer अब daisy wheel printer के अंदर एक wheel का इस्तमाल होता है और उस wheel के ओपर petals लगी होती है petals कहते हैं पतियों को तो जिस तरीके से एक फूल के ओपर पतियां लगी होती हैं इसी तरीके से इस wheel के ओपर daisy wheel के ओपर पतियां लगी होती है और हर पति के end के ओपर एक character लगा होता है जब ये wheel से हमने कुछ character को form करना होता है तो हमारा ये wheel rotate करता है और rotate करके हमारे एक specific character को जिसका हमने print करना होता है उसको printing position के उपर लेकर आता है और फिर उसके उपर उसके back से एक hammer strike करती है और वो character जो के एक petal के उपर बना होता है वो paper पे strike करता है और image create होता है तो अगर आप इस image को गोर से देखें तो हमारे पास ये daisy wheel printer का daisy wheel है और इस wheel के उपर ये जो box बने वे हैं ये basically हमारे character तो इस पूरे wheel के उपर सब जगा पर character लगे होता है और ये wheel clockwise या anti clockwise move कर रहा होता है अब कोई भी character हमने जब print करना है वो print position पे आएगा तो उसके back से अब ये देखें कि hammer strike करती है और फिर वो character hammer strike करने के बाद character strike करता है ribbon के उपर और ribbon further strike करता हमारे paper के उपर तो इस mechanism को इस्तमाल करके हमारे daisy wheel printers working कर रहे होते हैं और ये हमने एक daisy wheel की image लगाए हुया तो ये देखें ये हमारे पस wheel है और इसके petals के उपर हर एक करेक्टर लगा हुआ है A character comes in the print position by wheel rotation and the image is formed by hammer strike on the character ठीक है तो ये wheel strike जो है वो rotate करता है और हमारे desired character जब हमारे print position के उपर आता तो इसकी back से hammer उसके पर strike करती है अब ये जो daisy wheel printer है ये slower है dot matrix के निसपर लेकिन better print quality देता है dot matrix के निसपर यानि अगर आप daisy wheel को dot matrix से compare करें तो हमारे daisy wheel printer जो है वो slower है लेकिन quality अच्छी देते हैं जबकि हमारे dot matrix है वो faster है लेकिन उनकी quality जदा अच्छी नहीं होती यानि print की quality जदा अच्छी नहीं होती तो students आज का last topic है line printers अब line printers normally used किये जाते है main frame और many computers के साथ तो students अब इसका mechanism कुछ इस तरीके से है कि इसके अदर एक chain होती है जैसे ही image में हमें दिखा रहे हैं कि एक chain होती है जिसके उपर character बने होते हैं और वो character further ribbon के उपर strike कर रहे होते हैं और ribbon further paper के उपर strike कर रहा होता है और इस तरीके से हमारे पास image create हो रहा होता है यहां पर हमारे पास यह रहेमर है यह इसका paper लगा हुआ है यह ink ribbon है और यह chain है जिसके उपर different characters बने होई है अब इसके अदर difference क्या है कि यह पूरी की पूरी line को at a time print करने के काबिल होती है यानि dot matrix और daisy wheel printers देखे हैं उनके अदर at a time एक character print हो रहा होता है जबके इसके बारे में वो कहा कर बताता है कि print the whole line of character at a time at once यह एक वक्त में पूरी line print का रहा होता है जिसके वजह से यह उन दोनों के निसमत fast है some of them can produce 3000 lines per minute यानि यह इतने fast होते हैं कि 3000 lines एक minute के अंदर produce करने के काबिल हो सकते हैं इनकी basically दो types हैं जिनके दो chain printers आते हैं और band printers आते हैं तो यह chain printer की example यह mechanism दिखा रहा हुआ इसी तरीके सामय पर band printers भी working कर रहे होते हैं students अब impact printers को का analysis करें तो तो तुमाम के तुमाम impact printers एक तो loud होते हैं यह जब यह print create करते हैं तो short करते हैं उसकी वज़े ही है कि इनके इनके स्ट्राइकिंग mechanism है तो जब hammer strike करेगी तो obviously short और create होगा तो इसलिए यह loud होते हैं short इनके ने ज़्यादा होता है students दूसरा इनके ने drawback की है कि जिस specific style का जाए जिस specific font का character इसके अंदर बना होता है यह वही character आगे produce करने के काबिल होता है यानि यह different style के characters को produce नहीं कर पाते है students third इनके drawback यह disadvantage है कि यह बहुत अच्छी quality की output हमें provide नहीं करते है बहुत अच्छी quality का character form नहीं करते है print create नहीं करते है on the other hand students अगर इनके advantage इसकी तरफ जाने तो हमारे जितने impact printers हैं वो low cost printers होते है यानि एक तो printer भी सस्ता होता है दूसरा इसके print की जो cost आती है per print जो cost आती है वो negligible होती है यानि बहुत कम होती है तो students आज का lecture यहीं पर खतम करते हैं और इंशाला नेक्स्ट लेक्शन में हम 9 new back printers के बारे में बढ़ेंगे तेंक्यों वेरी में स्ट्रोंट्स अपना और अपने जिगेद वालों का ख्यार लगएगा और मेरा यानि शुफियान एक्राम का असलाम भी पहुचाएगा अलाफिर्स